नेपाल में कोसी बराज से पानी छोड़ने के बाद गंगा के जलस्तर में भी तेजी से उड़धी होने लगा करीब 24 सेंटी मीटर से अधिक गंगा में उड़धी हो चुकी है ऐसे में बारपृतों की जिंदगी फरसे एक वार मुस्किल में पढ़ गई है पछले एक माह से पहले से परिसान बारपृत की परिसानी अब और बढ़ गई है इस्तती ऐसी है कि भूखे भी शोना पर जारा लेकिन प्रशाशन पूरी तरह से अपने जिम्मदारी से भाग खड़ा हुआ है लोगों के घरों में फरसे पानी भढ़ना शुरू हो गया ऐसे में हवाई अड़ा में शरन लिए बारपृतों को प्रशाशन यहां से भगाने के पीछे लग गई है लेकिन इन लोगों का कहना है कि अभी हम जाकर कहां रहेंगे फरसे पानी आ गया है सूखने के बाद ही घर में कोई भी रह सकता है यहां से जाकर अभी कहां शरन लेंगे जब अवाई अड़ा में रहरें बारपृतों के बिछ लोकलेटीन की टीम पहुंची तो द्रिस्ती काफी दर्दुनाग थी पेर के सहारे पड़िवार उस तेज धूप में शमयवतित कर रहे थे छोटे छोटे बच्चे चूरा वो मूरी खाकर भूख मिटा रहे थे जब इसको लेकर लोकलेटीन की टीम ने जानने का प्रियास किया तो उन लोगों ने बताया कि हम लोगों का घड़ भी सही से नहीं सूखा है यहां भी शिवीर सब बंद कर दिया गया अब सूखा भूजन की सहारे जिंदगी काटनी है यहां तक लाइट की व्यवस्ता खत्म कर दी गई है किसी तरह इस जंगल में जिंदगी कट रही है प्रित बताते हैं चार दिनों से लाइट तक काट दिया गया आँखों से नेंदी खत्म हो गई है अहरमी सा डर रहता है कब कौन सा जानबर आ जाएगा कहना मुस्किल है अंदाज से अपने टेंट में समान को खोसते हैं दीन में धूप के कारण बच्चों को लेकर किसी पेर के नीचे समय बिताते हैं रात में पन्नी में जगे रहना पड़ता है जहरीले जीब जन्तु का डर बना होता है उन लोगों ने बताया अगर कश्ट नहीं रहता तो हम लोग यहां क्यों रहते इस्तती समानी होने पर खुद घर चले जाएंगे पानी की क्या इस्तती है अभी पार रहा है कैसे आप लोगों का जीवन यापन हो रहा है कैसे तंबू तोन के रहते हैं सत्तु फत्तु खाते हैं कहां से आए हुए हैं ताजादपूर पंचाय की अमरी विसनपूर अच्छा एक चीज बताए यह सिवीर अभी लगा हुआ है खत्म कर दिया गया है तब अब कैसे रहना होगा किसी तरह से लाइट की क्या वस्ता होगी अंधरे में बच्चे सबको कैसे रखेगा डर नहीं लगता डर लगता है तो आखरी हम सब क्या करेंगे हैं हमरा सब यहों कोई अप्शन को है नहीं मतलब सूखा रासन के भड़ों से जिंदगी कट रहा है क्या नाम हो आपका बचंदे मंदल पानी की क्या स्थिया फिर से बढ़ने लगा अभी आप लोग कहा रह रहे हैं कहां से आई हुए ग्राम नुर्दिन पूर्दु देला साजागपूर पंचा पर खंड नारायन पूर से कैसे जिंदगी कट रही है यहां पर कुसी तरहे से चला रहे हैं से इसलो कर शिभिर लगा हुआ था सीविर लगा οाथा चाल भी खोला अच्छा म सीविर खोल दिआ गया कितना परेसानी बढ़े गा लोगों का कि बहुत परसोनी बढ़ेगा कैसे खाना पिना होगा आप लोगों का किसी तरह से मनेला जेक खा पिते हैं सुखार सक्तु अगरे बच्चे को कैसे रखते हैं बच्चे को अंधेरे में ही रखते हैं यह लाइट वीट सब खोल दिया गया है आसपास जंगल भी है पूरा उसे दरनी लगता रात में घर लगता है तो आफिर क्या किए गार्वान भरोसे भगवान भरोसे क्या नाम वह आपका कितने दिनों से यहां रह रहा है पंदरा दिन से मतलब सुखार आसन के भरोसे यह जिंदगी कट रही है कैसे रहना होता है आप लोगों का तो रात में क्या निंद आ जाती है अच्छे इतना धूप में कैसे पन्नी के सहारे जिंदगी कटती है कैसे वुरिक्ष के नीचे समय कट जाता है अच्छा सिविर चालू था बंद कर दिया अब कैसे खाना पीना होगा कहां से आए गों है तो से लाइट की क्या गोस्ता है अब गोद में छोटा बच्चा है इस अब बच्चे को कैसे रखेंगे रात में डर नहीं लगेगा लगेगा तो प्रक्राइब निंद भी नहीं होती है क्याना मुआपका?